अलीगर में जिला पुशासन और नगन निगम की बड़ी लापरवाही का मामला सामने आया है 29 उखड़ने के बाद मेदान में खुदे बड़े गहरे गहरे जानलेवा गड़े बेजवानों के लिए काज साबित हो रही है आप देख सकते हैं जानलेवा गहरे गड़े में फसा बेजवान सान बहान निकलने की नाकाम कोसिस करता हुआ दिख रहा है गरसर अलीगर के थाना बना देवी लाका इस्तित नमाइस ग्राउंड में हर वर्स की बाती इस बार भी अलीगर महुत सब का आयोजन किया गया इस दोरान गिराउंड में बड़े बड़े होटल इस्टाल और सरकस का जमाबला लगता है जो कि पानी के लिए गहरे गहरे पांच फीट से आठ फीट तक के सोखता गड़े खुथते हैं मैदान में एकसर वारिश के कार पानी भर जाता है जिसके चलते मैदान में खोदे गहरे गड़े का अंदाजा किसी को नहीं हो पाता है आज कुछ ऐसा ही हुआ कि एक सार बदलते मौसम के साथ गर्मी के चलते उस पानी में चला गया जो कि सरकार स्टाप द्वारा खोदे गड़े सोखते वाले गड़े में जागुसा और उसमें फस गया सैंगलो बाई सान ने कीचर से बहां निकलने का प्यास किया लेकिन नहीं निकल सका आपको बताने पिछले वर्स भी यह है गड़ा जान लेवा था तोकि एक चोटा बच्चा उसमें खेलते खेलते डूप कर मौत के आगोश में सो गया था अलिगर महुत सब समापते होने के बाद जला प्रशासन और नगर नयम का कार्रा होता है कि इन गड़ा को भरबा दिया जाए लेकिन इस बार फिर से गड़े जसके तस जान लेगा हालत में बने हुए हैं जिसमें आज एक बेजुबान सान फस गया जहां एक और योगी सरकार ने बेजुबान गवर्णसों की रखवाली के लिए जिरा प्रशासन को जिम्मेदारी सौपी होई है वही इस दोरान कोई भी प्रशासनिक अधिकारी या नवाइस प्रशासन अधिकारी इसकी सुद लेने तक नहीं पहुँचा क्विव इसकी कशासन काश्या सुद्रा नमाश लगती हो इसके बाद में कोई तवज्ज्ज्य देती हैं नहीं नहीं कटे नहीं किया पेले भी कोई हस्ता हुए नहीं कर अब क्या हुआ है इसमा कटे नहीं कि कि किती दिर भुद्ध है